Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको 1111 बार बार क्यों dikhayi deta है। सबसे पहले और इम्पॉर्टेंट रीजन होता है 1111 दिखने का कि जब हमारा माइंड, हमारी पूरी बॉडी और हमारी सोल एक तरह से पूरी मिलके अलाइन होके आगे बढ़ती है, जब हम पूरी तरह एनर्जी को अपनी कंट्रोल करके सही तरह के एक्शंस और सही तरह के थॉट्स और सही तरह की फीलिंग्स को लेके चलते हैं, जब इस तरह से हम अपनी सारी एनर्जी को पूरी तरह अलाइन और सही तरीके से लेके आगे बढ़ते हैं ना, तब हम अपनी इनर सेल्फ और ट्रू सेल्फ के मास्टर बनते जाते हैं। हम सबको पता होता है कि हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत है, बट फिर भी ये डिसाइड हम करते हैं कि हमें अपनी लाइफ में क्या करना है। और जब आपको बार-बार 1111 dikhayi देने लग जाए ना, तब आप ये समझ लेना कि आप डिवाइन प्लान के अकॉर्डिंग चल रहे हो, आप बिल्कुल सही तरीके से आगे बढ़ रहे हो इस जर्नी में और अपने प्रोसेस में। जब आप ऐसा करते हो ना, तब आपको 1111 dikhayi देना शुरू हो जाता है। पॉइंट नंबर 2 मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जब आपको 1111 बार बार dikhayi देने लग जाए ना, तब ऐसा कई बार होता है ना कि आपके पास्ट में कुछ ऐसे लोग रहते हैं जिन सबको आप छोड़ के अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हो, अपनी जर्नी की शुरुआत करते हो, अपनी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हो, चाहे वो आपके रिलेटिव्स हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं या कोई भी और पर्सन हो सकता है आपकी लाइफ में। क्या होता है ना कि जब आपको ये 1111 नंबर दिखना शुरू हो जाते हैं ना, कई बार ऐसा होता है ना कि ये पुराने लोग आपकी लाइफ में वापस आने लग जाते हैं, आपके पास आ जाते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि आपके अंदर से एक बहुत प्योर और पावरफुल एनर्जी की वजह से ना ये सारे लोग भी आपकी लाइफ में खिंचने लग जाते हैं, आपके पास आने लग जाते हैं। और इस समय, इस मोमेंट पे अगर आपको 1111 नंबर dikhayi दे रहा है ना, तो यूनिवर्स आपको गाइड करते हैं, आपके पास ये साइन के रूप में भेजते हैं कि आप अपनी जर्नी में बहुत आगे निकल चुके हो, बहुत ज्यादा आप आगे बढ़ गए हो। जब आप इतना आगे बढ़ चुके हो ना, तो आपको समझना पड़ेगा कि आपको अपनी एनर्जी किस तरह से बचानी है, किस तरह से इन लोगों के साथ आपको डील करना है और अपने आप को भूलना नहीं है, अपनी इनर पावर को भूलना नहीं है, वापस उसी तरह के पुरानी सोच में और पुरानी सिचुएशन में आपको उलझने की ज़रूरत नहीं है। आपको अब पता होना चाहिए कि आपको इस तरह की सिचुएशन से कैसे डील करना है, जब ऐसी सिचुएशन आए तो आपको किस तरह से इन सारी चीज़ों को ना हैंडल करना है। और पॉइंट नंबर 3 मेरा फेवरेट पॉइंट है, जब आपको बार-बार 1111 dikhayi देना शुरू हो जाए ना, तो समझ जाना कि आपकी विश पूरी होने वाली है। ये यूनिवर्स की तरफ से एक साइन है कि पूरी तरह तैयार होके बैठो।
आपको आपकी विश मिलना ही मिलना है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कैसी सिचुएशन हो जाए, चाहे आपकी लाइफ में अभी कितनी भी प्रॉब्लम्स चल रही है, पर वो विश आपकी है। जब इस तरह से आपको 11 11 बार बार दिखाई दे रहा है, आप अपनी विश को मैनिफेस्ट कर रहे हो, तो तैयार होके बैठो, क्योंकि विश ना किसी भी मोमेंट आपकी लाइफ में आ सकती है। पॉइंट नंबर फोर, एक सबसे इंपॉर्टेंट रीजन होता है जब आप लव को मैनिफेस्ट कर रहे हो। क्या होता है ना कि जब आप लव को मैनिफेस्ट कर रहे हो तो उस लव पे आप बिल्कुल भी डाउट ना करें, उस लव के लिए पूरी तरह खुद को ओपन करके रखें। जिन चीजों को आप यूनिवर्स से मांग रहे हैं उन चीजों पे आपको डाउट नहीं करना है। जिन चीजों के लिए आप इतना प्रोसेस कर रहे हो उन चीजों के लिए आपको बुरा नहीं सोचना है। खुद से अलग करते हो जब आप उन चीजों पे डाउट करते हो। ये इलेवन इलेवन यूनिवर्स का एक साइन होता है कि जो लव को आप अपनी लाइफ में मांग रहे हो उसके लिए अपने आप को पूरी तरह ओपन करके रखो, क्योंकि वो चीजें आपकी लाइफ में कभी भी किसी भी मोमेंट पे ना आ सकती। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.